सभी को नमस्कार। आज का हमारा क्वेश्चन होने वाला है, उपलब्धि परीक्षण क्या है, परिभाषा, प्रकार, चरण, उद्देश्य तथा आवश्यकता और सुझाव। आज हम ये क्वेश्चन करने वाले हैं। b.ed स्टूडेंट्स के लिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न होने वाला है। विद्यार्थियों की प्रगति की जांच तथा उनकी उपलब्धियों के अन्वेषण हेतु ऐसे संसाधनों एवं तकनीकों की आवश्यकता होती है जिसकी सहायता से उनके कौशल का परीक्षण किया जा सके। मूल्यांकन के संसाधनों एवं तकनीकों के आधार पर ही अध्यापक विभिन्न पाठ्यक्रम गतिविधियों में विद्यार्थियों की कार्य प्रस्तुति का निर्णय करते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का प्रभावी नियंत्रण मूल्यांकन के प्रभावी प्रयासों की मांग होता है। मूल्यांकन डाटा ही विभिन्न कोर्सों तथा अध्ययन क्षेत्र से विद्यार्थियों के चुनाव हेतु निर्णय लेने में सहायता करता है। इससे विद्यार्थियों को विशेष अथवा उपचारित शिक्षा की आवश्यकता संबंधी तथा ऐसी शिक्षा देने संबंधित ढंगों और तरीकों संबंधित निर्णय लेने में या करने में सहायता मिलती है। उपलब्धि परीक्षण की अवधारणा। विद्यालय के मूल्यांकन कार्यक्रम में उपलब्धि परीक्षण एक महत्वपूर्ण संसाधन है। अध्यापक को किसी विशेष विषय क्षेत्र में विद्यार्थियों ने जो कुछ ग्रहण किया है उससे संबंधित जानकारी अवश्य होनी चाहिए। इसलिए किसी भी विशिष्ट क्षेत्र अथवा उपलब्धि क्षेत्र में व्यक्ति की सफलता की मात्रा अथवा स्तर के मापन हेतु उपलब्धि परीक्षण को लागू किया जाता है। इससे अधिगम के प्रशिक्षण की अवधि पश्चात विद्यालय में विद्यार्थियों की विभिन्न प्राप्तियों के मापन हेतु तैयार किसी परीक्षण को उपलब्धि परीक्षण हम कह सकते हैं। यानी जो विद्यार्थियों ने उपलब्धि प्राप्त की है उसके मापन हेतु उपलब्धि परीक्षण की आवश्यकता होती है। उपलब्धि परीक्षण की परिभाषा। थॉर्नडाइक एवं हैगन के अनुसार व्यक्ति द्वारा जो कुछ सीखा गया है उसके वर्णन हेतु योग्यता परीक्षण के प्रकार को उपलब्धि परीक्षण कहते हैं। एन एम डोरिंग के अनुसार कोई भी ऐसा परीक्षण जो अधिगम के परीक्षण की अवधि के पश्चात व्यक्ति की उपलब्धियां या उनकी जो प्राप्तियां हैं उसका मापन करता हो उसे उपलब्धि परीक्षण के रूप में जाना जाता है। उपलब्धि परीक्षण के प्रकार। उपलब्धि परीक्षण दो प्रकार का होता है, मानकीकृत परीक्षण और एक होता है अध्यापक निर्मित परीक्षण, यानी जो अध्यापक टेस्ट प्रिपेयर करता है।
अध्यापक निर्मित परीक्षण आगे फिर तीन प्रकार का होता है। लिखित परीक्षण, लिखित निबंधात्मक और वस्तुनिष्ठ परीक्षण हो सकता है। सेकंड, मौलिक परीक्षण और व्यवहारिक परीक्षण। उपलब्धि परीक्षण की महत्वपूर्ण विशेषताएं। इसमें मापित व्यवहार का वर्णन अवश्य होना चाहिए। इस परीक्षण के प्रबंध प्रबंधन एवं अंकन हेतु परीक्षण पुस्तिका सम्मिलित होती है। किसी उत्तम उपलब्धि परीक्षण का परीक्षण एवं चुनाव इसकी पृथकता के स्तर, विकेंद्रीकरण की शक्ति के आधार पर किया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य शिक्षार्थी के संशोधित व्यवहार का निरीक्षण करना होता है। उपलब्धि परीक्षण में महत्ता मापित व्यवहार के अनुसार ज्ञान, समझ और उपयोगिता और कौशल जैसे क्षेत्रों को दी जानी चाहिए। इसके द्वारा विभिन्न स्तरों और आयु समूह पर विकसित मापदंड जुड़े होते हैं। उपलब्धि परीक्षण के चरण कौन-कौन से हैं? किसी अध्यापक के लिए उपलब्धि परीक्षण की संरचना करना एक गंभीर कार्य है। इसके लिए उचित नियोजन की आवश्यकता होती है। विद्यालयों में यह परीक्षण विभिन्न सिद्धांतों, उद्देश्यों के आधार पर किया जाता है। अध्यापक इस परीक्षण तथा अनुदेशनात्मक उद्देश्य, सामग्री के वितरण और कठिनाई स्तर की मात्रा का निर्धारण करता है। किसी उपलब्धि परीक्षण की तैयारी करते समय निम्नलिखित चरणों पर ध्यान दिया जाता है। सबसे पहला आ जाता है नियोजन, जिसको हम प्लानिंग भी बोलते हैं। प्लानिंग के अंदर परीक्षण के उद्देश्य होते हैं, विषय सामग्री की मात्रा होती है और रूपरेखा का निर्माण, यानी रूपरेखा जैसे ब्लूप्रिंट तैयार करना, लेखन, उसके बाद उसका संपादन और पुनः निरीक्षण, यानी जब फीडबैक वगैरह होती है तो वो की जाती है। उसके बाद परीक्षण का आयोजन, परीक्षण का आयोजन में फिर स्कोरिंग और अंकन योजना और मान्यकरण प्रमाणिकता। उपलब्धि परीक्षणों के उद्देश्य तथा आवश्यकता। विद्यार्थियों की कार्य प्रस्तुति का मूल्यांकन करना इनका मुख्य उद्देश्य है। यह शिक्षार्थियों को प्रेरित करता है। इसका उद्देश्य विद्यार्थियों की क्षमता और अक्षमता का परीक्षण करना है। यह बच्चे के भविष्य विकास का अनुमान लगाता है। अध्यापक संबंधी स्वीकृत विधियों की प्रभाविकता को बताता है। यह अभिभावकों को उनके बच्चों की उपलब्धि के संबंध में सूचित करता है। उपलब्धि परीक्षण की तैयारी संबंधी सावधानियां या फिर हम सुझाव क्या रख सकते हैं। आवश्यक संक्षिप्तता का अस्तित्व अनिवार्य। पत्र का किसी उचित समय अवधि के भीतर समाधान किया जा सके। इससे उचित परीक्षा स्थिति प्रदान होनी चाहिए। इसे लगभग किसी सुनिश्चित स्थिति की ओर संकेत करने का कार्य करना चाहिए। इसमें अति कठिन और अपरिचित शब्दों को बाहर रखा जाना चाहिए। इसे अनावश्यक शब्दों और जो भी पद होते हैं उससे मुक्त रखा जाना चाहिए। क्षेत्रीय भाषाओं में किया गया इनका अनुवाद दोषपूर्ण वाक्य रचना से मुक्त हो। लिखित रूप में दी गई प्रत्येक मद के भाव का संचार प्रभावी ढंग से होना चाहिए। अधिक से अधिक उचित निर्देशात्मक शब्दों का प्रयोग किया जाना चाहिए। उसके बाद बौद्धिक स्तर को सर्वाधिक भार दिया जाए। प्रश्न हेतु भागवार अंक निर्धारित किए जाएं। सामाजिक विज्ञान यानी मान लो कोई भी विषय है, चाहे वो आपका साइंस हो, चाहे सामाजिक विज्ञान हो, चाहे इंग्लिश हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, तो उसके जो परीक्षा प्रशिक्षण में प्रश्न पत्र के साथ भौतिक और राजनैतिक मानचित्र अवश्य जोड़ा जाए। मान लो जैसे इंग्लिश है, ग्रामर जोड़ी जा सकती है, साइंस है तो साइंस से रिलेटेड कोई भी मटेरियल जोड़ा जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है निष्कर्ष। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि उपलब्धि परीक्षण एक औपचारिक आकलन है। देखिए, औपचारिक, अनौपचारिक। अनौपचारिक होता है जिसमें कोई फॉर्मेलिटी नहीं होती, लेकिन औपचारिक होता है जिसमें फॉर्मेलिटीज होती हैं, कुछ बंदिशें होती हैं। यह परीक्षण किसी विशिष्ट विषय के विद्यार्थियों के समय समझ के स्तर को समझने में अध्यापक की सहायता करता है तथा विद्यार्थियों की योग्यताओं या कुशलताओं का अनुमान लगाने में सहायता करता है। इसलिए किसी अध्यापक के उपलब्धि परीक्षण के कुशलतापूर्वक निर्माण का ढंग जानना अनिवार्य हो जाता है। तो ये था प्रिय विद्यार्थियों आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर आपको समझ में आया है और यहाँ तक देखते हुए आप आए हैं तो एक बार लाइक करके ज़रूर जाना, कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताना अगर किसी क्वेश्चन में आपको कोई प्रॉब्लम आती है। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप ज्वाइन वाले बटन को ज्वाइन करके आप पीडीएफ मेरे से ले सकते हैं। धन्यवाद।